नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों, हो जाओ सावधान। धनतेरस के दिन काले कुत्ते को खिला देना यह एक चीज, फिर आपके घर में इतना पैसा आएगा कि जिंदगी में कभी पैसों की कमी नहीं होगी और आपकी सात पुश्तें बैठकर धन खाएगी। आज की वीडियो में एक ऐसा उपाय आपको प्रदान करने वाले हैं जो धनतेरस के दिन अगर आपने कर लिया तो जिंदगी इतनी शानदार हो जाएगी कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। क्योंकि दोस्तों, कहते हैं भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, और इंसान कितने भी बुरे समय को झेल ले लेकिन परिवर्तन प्रकृति का नियम है। एक दिन उसका अच्छा समय लौटकर जरूर आता है और अब आपके साथ भी ऐसी ही घटना होने वाली है। वैसे तो धनतेरस का दिन बड़ा शुभ होता है। इस दिन सोने, चांदी या अन्य धातुओं को खरीदने के लिए बहुत अच्छा मौका होता है और पूरे दिन माता रानी की कृपा भक्तों के ऊपर बरसती है और धन की देवी मां लक्ष्मी और कुबेर देव का आशीर्वाद व्यक्ति प्राप्त करता है। लेकिन हर कोई इंसान सोना चांदी खरीदता है, लेकिन आज की वीडियो में जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वह एक काले कुत्ते से संबंधित है और शास्त्रों में बहुत गोपनीय तरीके से इस उपाय को लिखा गया है जिसे ज्यादा लोग नहीं जानते हैं। लेकिन आगे वीडियो में हम आपको इसके बारे में जरूर बताएंगे और जब आप सुनेंगे और यह छोटा सा काम कर लेंगे तो आपके ऊपर शनि का दुष्प्रभाव खत्म होगा। राहु की महादशा आपको कभी नहीं सताएगी और लक्ष्मी और नारायण दोनों की कृपा आपको मिल जाएगी। लेकिन सारे उपाय जानने के लिए, सारी क्रियाविधि जानने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना होगा, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। सर्वप्रथम अगर आप भी माता लक्ष्मी के सच्चे भक्त हैं, उन्हें अपने घर बुलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी सच्चे मन से लिखे। धनतेरस के दिन बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। देखिए दोस्तों, काले कुत्ते हमें हर गली हर मोहल्ले में मिल जाते हैं, लेकिन आपको इनके महत्व का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। कोई भी खास दिन हो, चाहे वह धनतेरस का दिन हो, दिवाली का दिन हो या एकादशी का दिन हो, काले कुत्ते का महत्व बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि जो काला रंग होता है वह शनिदेव से भी संबंधित होता है और राहु से भी संबंधित होता है। इसलिए ज्योतिष शास्त्र में काले रंग को इन दोनों ग्रहों के साथ जोड़कर देखा जाता है और जो भी काली वस्तुएं होती हैं वह सब इन ग्रहों से जुड़ी होती है, लेकिन वह सारी चीजें निर्जीव होती हैं। इसके विपरीत हम बात करें इंसानों की तो कुछ इंसानों का रंग काला होता है, लेकिन वह श्याम वर्णी कहलाते हैं, यानी वह भगवान कृष्ण के समान रंग वाले कहलाते हैं। लेकिन बात अगर जीव जंतुओं की करें तो उसमें दोस्तों, हमें बहुत सारे काले जानवर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है काला कुत्ता, क्योंकि आज से नहीं पौराणिक काल से कुत्तों का बहुत महत्व रहा है। कुत्ता युधिष्ठिर के साथ स्वर्ग की यात्रा करके आया है। साथ ही साथ काले कुत्ते को घर में लोग इसलिए भी पालते हैं क्योंकि उनका राहु खराब होता है और ज्योतिष में उन्हें सलाह दी जाती है कि काले कुत्ते को घर में पालिए, आपका राहु अच्छा होगा। तो धनतेरस के दिन अगर आप यह उपाय कर लेंगे तो राहु के साथ साथ शनिदेव की भी कृपा आपको मिल जाएगी। जिंदगी के दुख दर्द सभी समाप्त हो जाएंगे, हर एक मनोकामना पूर्ण होगी और बहुत महंगी महंगी सोने की चीजें खरीदने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको करना बस इतना है कि काले कुत्ते को यह एक चीज खिला देनी है। लेकिन सवाल यह उठता है कि गुरुजी आखिर वह चीज क्या है? तो हमें आपको बताते हुए बड़ी प्रशंसा हो रही है कि आपके घर में ही वह चीज मौजूद है। जी हां दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको दो काम करने हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको अपने घर की एक रोटी लेनी है, उसके बाद आपको उसके ऊपर सरसों का तेल लगाना है। सरसों के तेल में चुपड़ी हुई यह रोटी आपको चुपचाप बिना किसी को बताए धनतेरस के दिन अपने गली मोहल्ले के किसी भी काले कुत्ते को खिला देनी है। देखिए, आप ढूंढेंगे तो आपको अपने गली में, बाहर की कॉलोनी में कहीं ना कहीं काला कुत्ता जरूर मिल जाएगा। इस बात का जरूर ध्यान रखें, अन्य किसी कुत्ते को नहीं खिलाना है, क्योंकि हमारा जो लक्ष्य है वह राहु और शनि को सही करना है। फिर शनि की ऐसी कृपा बरसेगी कि आपकी जिंदगी में मणि ही मणि होगा। इसके बाद दोस्तों एक और गंभीर बात हम आपको बता दें। अगला जो काम आपको एक और करना है, एक काम हम आपको बता चुके हैं, दूसरा काम आपको क्या करना है जरा वो ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, आपको फिर से एक रोटी लेनी है, उस पर दोस्तों आपको गुड़ रखना है। इस वाले उपाय में आपको एक रोटी लेकर के उसके ऊपर गुड़ रखना है और गुड़ सहित यह गेहूं की रोटी आपको उस काले कुत्ते को खिला देनी है। देखिए, कुत्तों को शक्कर नहीं खिलाई जाती, लेकिन धनतेरस के दिन उन्हें मीठा खिलाना बहुत शुभ होता है, तो हम यहां पर गुड़ का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप रोटी में गुड़ मिलाकर के काले कुत्ते को धनतेरस के दिन खिलाइए, आपकी कुंडली के नकारात्मक ग्रह सकारात्मक हो जाएंगे। देखिए, हमारे भाग्य में पैसा तो होता है, किस्मत में पैसा कूट कूट कर भरा होता है, लेकिन हमारे जो नकारात्मक पापी ग्रह है वह पैसा हमारे तक आने से रोकते हैं। बीच बीच में अवरोध बनते हैं, दुविधा बनती है, खतरे बनते हैं, जिस वजह से क्या होता है, पैसा हमारे पास बहुत लंबे समय अंतराल के बाद आता है और तब तक इंसान का मनोबल टूट चुका होता है, उसके सपने धूमिल हो चुके होते हैं, तो उसके मन की प्रशंसा खत्म हो जाती है और यही काम करते हैं नकारात्मक ग्रह। आपको भी इन्हें सही करना होगा।
माता लक्ष्मी तो आपका भंडार भरने के लिए तैयार बैठी है। आपको चाहिए कि आप अपनी कुछ आदतों को संभालें। कुछ आदतें इंसान खुद से बिगाड़ लेता है, जैसे कि अपने घर को स्वच्छ नहीं रखना। अब उस घर में ही माता का प्रवेश होता है जो घर स्वच्छ होता है। यह बात हम बचपन से सुनते आए हैं, तो आप इस बात का खास ख्याल रखें। अब राहु और शनि इंसान का कैसे खराब हो जाता है, तो कई बार हम दूसरे की चप्पल पहन लेते हैं तो उसके नकारात्मक गुण हमारे अंदर आ जाते हैं, उसके कुंडली के नकारात्मकता हमारे अंदर आ जाती है। कई बार हम जानवरों पर अत्याचार कर देते हैं तो वहां पर हमारा राहु खराब हो जाता है। कई बार हमें किसी को प्यार में धोखा दे देते हैं तो वहां पर भी हमारा राहु खराब हो जाता है। इसी के साथ साथ कई लोगों की कुंडली में पहले से ही ग्रह खराब होते हैं, क्योंकि उनका जन्म ही ऐसे नक्षत्र में हुआ होता है, तो वहां पर भी बहुत जरूरी होता है कि हम अपनी ग्रह स्थिति को कुंडली में सही करें, और उसके लिए हमने आपको उपाय बताया है। लेकिन वीडियो अभी खत्म नहीं हुई है, क्योंकि दोस्तों आगे जो हम उपाय बताने वाले हैं वह और भी जबरदस्त और भी शानदार होने वाले हैं, क्योंकि धनतेरस का यह जो यह दिन है, यह साल में केवल एक बार आता है, और यहां पर हमें खुली छूट होती है कि हम जितना ज्यादा धन अपनी ओर और आकर्षित कर लें, हमारा आने वाला साल उतना ही शानदार रहेगा। लेकिन इंसान को आलस्य में, लापरवाही में कोई उपाय नहीं करता, और आगे जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं उनमें कोई लंबा चौड़ा पैसा आपका नहीं लगेगा, बस लगेगा आपका थोड़ा सा समय और घर में मौजूद ही चीज। मतलब कोई चीज आपको बाहर से खरीद कर भी नहीं लानी है, आपको घर में मौजूद चीजों से ही ये उपाय करने हैं। और फिर देखिए दोस्तों, ऐसा प्रचंड लाभ आपको होगा कि जिंदगी का हर एक लम्हा खूबसूरत हो जाएगा। आप खुद महसूस करेंगे कि मैंने क्या सोचा था और क्या हो गया। मेरी जिंदगी का यह सबसे खूबसूरत तोहफा है। लेकिन वह उपाय अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको अंत तक देखनी होगी, सारी बातें अच्छी तरह से समझनी होगी, क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। और गुरुजी ने आज की वीडियो का निर्माण पूरी तरह से ग्रह नक्षत्र आपके सुधारने की तैयारी करके ही बनाई है, तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहे। यदि आप धनतेरस के दिन मुख्य द्वार पर स्वास्तिक जैसे शुभ चिन्ह बनाते हैं और वहां कुछ सजावटी पौधे लगाते हैं, तो इससे आपके घर में समृद्धि का वास होता है। मुख्य द्वार को किसी भी प्रकार की बाधाओं से मुक्त रखें और सकारात्मक ऊर्जा के प्रवेश की अनुमति दें। यदि आप मुख्य द्वार पर जूते या चप्पलें रखती हैं तो उन्हें तुरंत हटा दें। इस स्थान पर पानी से भरा एक कांच का कटोरा रखें जिसमें ताजे फूल हों। इससे घर के भीतर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह निरंतर बना रहता है। धनतेरस के अवसर पर घर के मुख्य द्वार से लेकर मंदिर तक की सजावट में वास्तु के सिद्धांतों का पालन करना आवश्यक होता है, जिससे घर में समृद्धि बनी रहे। इस दिन के लिए पीला और नारंगी रंग सबसे शुभ माने जाते हैं और इन्हीं रंगों से घर को सजाने की सलाह दी जाती है।
ये मान्यता है कि धनतेरस के दिन सही वस्तुओं की खरीदारी, शुभ मुहूर्त में पूजा और वास्तु के नियमों का पालन करने से आपके जीवन में समृद्धि का संचार होता है। इस दिन साबुत चावल के 21 दाने लें और उनकी पूजा करके उन्हें लाल कपड़े में बांधकर घर की तिजोरी में रख लें। इससे धन की तंगी दूर हो जाएगी। धनतेरस की पूजा से पहले एवं बाद में दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर घर में चारों तरफ थोड़ा थोड़ा छिड़कें। इससे घर में मां लक्ष्मी का आगमन होता है। अगला उपाय और भी शानदार है। धनतेरस के दिन यमराज के निमित्त घर में दीपदान किया जाता है। धनतेरस की शाम को मुख्य द्वार पर तेरह और घर के अंदर भी तेरह दीप जलाने होते हैं। इसके अलावा चाहें तो यह भी कर सकते हैं कि इस दिन तेरह दीपक जलाएं और घर के सभी कोने में रख दें। आधी रात के बाद सभी दीपकों के पास एक एक पीली कौड़ियां रख दें। बाद में इन कौड़ियों को जमीन में गाड़ देते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में अचानक से धन वृद्धि होगी। धन समृद्धि बढ़ाने के लिए कौड़ियां खरीद कर उसकी पूजा करते हैं और उसे तिजोरी में रखते हैं। कौड़ियां खरीदें और यदि वे पीली ना हो तो उन्हें हल्दी के घोल में पीला कर लें। बाद में इनकी पूजा कर अपनी तिजोरी में रखें। हल्दी की गांठ, इस दिन कुछ खड़ी हल्दी खरीदना भी शुभ है। शुभ मुहूर्त देखकर बाजार से गांठ वाली पीली हल्दी अथवा काली हल्दी को घर लाएं। इस हल्दी को कोरे कपड़े पर रखकर स्थापित करें तथा षोडशोपचार से पूजन करें। यह भी धन समृद्धि को बढ़ाने वाला उपाय है। धन तेरस पर नई झाड़ू खरीदकर उसकी पूजा की जाती है। घर में नई झाड़ू लाने के अलावा आप किसी मंदिर में या किसी सफाई कर्मी को अच्छी वाली झाड़ू खरीदकर दान कर सकते हैं। इससे लक्ष्मी माता आप पर प्रसन्न होंगी। ऐसी मान्यता है कि झाड़ू घर से दरिद्रता हटाती है और इससे दरिद्रता का नाश होता है। धनतेरस के दिन घर में नई झाड़ू लाने के बाद इस पर एक सफेद रंग का धागा बांध देना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और घर की आर्थिक स्थिति सुधर जाती है। धनतेरस के दिन नया सामान खरीदने की परंपरा है। लोग इस दिन सोने, चांदी और बर्तनों की खरीदारी करते हैं। इन वस्तुओं को खरीदना काफी शुभ माना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि धनतेरस के दिन दान करना भी शुभ है माना जाता है? आप ऐसी कई चीजें दान कर सकते हैं जिससे आपको लाभ हो सकता है। धनतेरस के दिन दान करना महादान माना जाता है। कहते हैं कि अगर आपकी जिंदगी में आर्थिक समस्याएं हैं तो इस दिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका दान करने से मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। मान्यता है कि धनतेरस के शुभ दिन गरीबों को अनाज दान करने से आपकी अपनी आर्थिक हालत सुधरती है। आप भी चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहे तो आप किसी जरूरतमंद को अनाज दान दें। ऐसा करने से लक्ष्मी भी खुश होंगी और धन धान्य की कमी भी दूर हो होगी।
धनतेरस के दिन पीला कपड़ा दान करना भी बेहद शुभ माना जाता है। कहते हैं कि पीले वस्त्रों का दान करने से पुण्य मिलता है। पीले रंग के कपड़ों का संबंध बृहस्पति ग्रह से जुड़ा होता है। धनतेरस के शुभ दिन आप मिठाई और नारियल का दान करें। ऐसा करने से आपके जीवन से सभी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी। लेकिन ध्यान रहे कि इन वस्तुओं का दान आप किसी जरूरतमंद को ही करें। लोहे का दान देना भी बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से आपकी जिंदगी से दुर्भाग्य खत्म हो सकता है और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। साथ ही इस दिन नई वस्तुएं खरीदना शुभ माना जाता है, विशेषकर सोना, चांदी, नए बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक सामान और गैजेट आदि। लेकिन यह सब उनके लिए सही है जिनके पास पैसा होता है। सवाल यह है कि जिनके पास पर्याप्त धन नहीं तो वे क्या करें? इसी सवाल का लाभकारी जवाब आपको इस आर्टिकल में दिया गया। इस दिन यदि आप महंगी वस्तुएं घर नहीं ला सकते हैं तो चिंता मत कीजिए। किसी शास्त्र और भगवान ने यह नहीं कहा है कि वे सोना चांदी जैसी महंगी वस्तुएं घर लाने से ही खुश होते हैं। यहां कुछ नायाब उपाय बताए गए हैं जो बिल्कुल खर्चीला नहीं है। इसे धनतेरस के दिन अपनाकर आप मां लक्ष्मी को प्रसन्न कर अपने सौभाग्य और समृद्धि में वृद्धि कर सकते हैं, वो भी केवल दस रुपए खर्च करने के बाद। आइए जानते हैं क्या हैं ये उपाय। मौके पर एक पहली चीज जो आप केवल दस रुपए में घर लाकर मां लक्ष्मी, भगवान कुबेर और धन्वंतरी देव को खुश कर सकते हैं, वो है पान का पत्ता। धनतेरस के दिन पान का दो पत्ता घर अवश्य लाएं और पूरी निष्ठा और समर्पण से मां लक्ष्मी, भगवान कुबेर और भगवान धन्वंतरी को अर्पित करें। ग्रंथों के मुताबिक पाने के पत्ते में मां लक्ष्मी, मां सरस्वती, मां पार्वती, मां मंगला समेत भगवान शिव और कामदेव का वास माना है। इसीलिए पूजा पाठ में पान का पत्ता बहुत शुद्ध और शुभ माना गया है। प्रचलित परंपरा और रिवाजों के अनुसार धनतेरस के दिन सूखा और साबुत धनिया जरूर खरीदना चाहिए। कहते हैं इस दिन जो भी भक्त और श्रद्धालु धनिया खरीदकर घर लाते हैं वे साक्षात माता लक्ष्मी को ही घर लाते हैं। ये शुभ वस्तु भी दस रुपये की लेने पर एक बाउल से अधिक आ जाती है। इसे धनतेरस के दिन खरीदकर इसका उपयोग लक्ष्मी पूजन में दोनों दिन यानी धनतेरस और दिवाली में करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएंगी और धन की सभी परेशानियां दूर कर सकती हैं। ज्योतिष शास्त्र में हल्दी को धन का प्रतिनिधि वस्तु माना गया है और इसका संबंध धन और ज्ञान के ग्रह बृहस्पति से जोड़ा गया है। जीवन में धन और कमी न हो और बृहस्पति का असर न घटे, इसलिए भारतीय रसोई हल्दी का इस्तेमाल सबसे अधिक होता है। मान्यता है कि धनतेरस के दिन हल्दी की कुछ गांठें घर ले आनी चाहिए। ये वस्तु भी दस रुपए में आ जाती है। धनतेरस पूजा के समय इसे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को अर्पित करना चाहिए।
कहते हैं ये सोना खरीदने के जैसा फल देती है। धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और सायंकाल के समय मुख्य द्वार को खोलकर रखा जाता है। मान्यता है कि इससे घर में लक्ष्मी का आगमन होता है, लेकिन इस समय किसी को भी धन देना लक्ष्मी को विदा करने के समान माना जाता है। धनतेरस की शाम को ना तो किसी से उधार लें और ना ही दें। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति खराब होने की आशंका बनी रहती है। कई बार ऐसी स्थिति आ जाती है कि पड़ोसी कुछ मांगने आ जाते हैं तो उनको चीजें देनी पड़ती हैं, लेकिन ध्यान रहे कि धनतेरस और दिवाली की शाम को भूलकर भी प्याज लहसुन ना दें। इनका संबंध केतु ग्रह से माना गया है और धनतेरस की शाम को प्याज देने से ग्रहों का अशुभ प्रभाव बढ़ जाता है। इसलिए धनतेरस की शाम को प्याज व लहसुन देने से बचना चाहिए। देवी लक्ष्मी का प्राकट्य समुद्र से हुआ है और नमक भी समुद्र से उत्पन्न होता है, इसलिए नमक का संबंध भी देवी लक्ष्मी से माना जाता है। प्राचीन मान्यता है कि नमक किसी को शाम के समय नहीं देना चाहिए। नमक को शाम में किसी को देना घर की बरकत को खत्म कर देता है। इसीलिए किसी भी दिन शाम के समय नमक का दान नहीं करें। खास तौर पर धनतेरस और दिवाली के दिन तो ऐसी गलती भूलकर भी न करें। इससे राहु का प्रकोप बढ़ जाता है। दाम्पत्य जीवन में पूरी तरह से खुशहाली रहेगी। अचानक किसी प्रिय दोस्त से मुलाकात होने से आपके जीवन में प्रसन्नता रहेगी और इस मित्र के मिलने से मित्रों जीवन में सकारात्मकता भी आएगी। थकान और कमजोरी से सेहत पर असर पड़ डीडीडीएच सकता है। काम के साथ सेहत का भी ध्यान रखें। मित्रों और दूसरों की समस्या को सुलझाने में आपका वक्त जाया हो सकता है। दूसरों की समस्याओं को सुलझाना इस वक्त बहुत जरूरी है। एक बात का ध्यान रखिए कि परिवार के लोगों को आपसे मदद की अपेक्षा रहेगी। आर्थिक पक्ष अगले कुछ दिनों के लिए कमजोर रहेगा, लेकिन चिंता न करें। आर्थिक पक्ष में धीरे धीरे चार चांद लगेंगे। जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा, आर्थिक पक्ष मजबूत होता जाएगा, पैसा मिलता जाएगा और डिसिप्लिन रखा जाए तो हर चीज को सुधारा जा सकता है। काम पर फोकस बढ़ाने की आवश्यकता है और आपको प्राप्त हुए किसी भी काम को नजरअंदाज नहीं करना है। काम जो भी है मित्रों बारीकी से करें, ध्यान से करें और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन हां, अगर जीवन में कठिनाइयां नहीं आएगी तो आपको लगेगा ही नहीं कि आप एक जीवन जी रहे हैं। आप जितना अधिक खुद को कमजोर बनाएंगे उतनी समस्या बड़ी होगी। रिलेशनशिप से जुड़ी हुई बातों में डेडिकेशन बनाए रखें। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे।
मित्रों, छोटा सा उपाय है ना, कोई पैसा लगाना है ना कोई धन लगाना है। आर्थिक तंगी से यदि आप जूझ रहे हैं तो तेजी से उसमें सुधार आएगा। आइए, यदि आप हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो यह उपाय एक बार अवश्य कीजिएगा। बड़े ध्यान से सुने, यह उपाय बड़े मंगलवार या किसी भी मंगलवार के दिन आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इसके लिए आप एक हनुमान मंदिर में जाएं। वहां सबसे पहले भगवान राम और उसके बाद वीर हनुमान जी की पूजा करें। फिर एक आसन बिछाकर बैठें। प्रभु राम का मन में स्मरण करके राम रक्षा स्तोत्र का पाठ प्रारंभ करें। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करने से व्यक्ति के बिगड़े काम बन जाते हैं, बिना विघ्न और बाधा के कार्य सफल होते हैं। जिन लोगों पर कर्ज होता है उनको भी उससे मुक्ति मिलती है। प्रभु श्री राम की कृपा मिलने से जीवन के संकट दूर होते हैं। दोस्तों, यह उपाय कारगर सिद्ध होगा और आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिखकर हमें जरूर बताएं ताकि हम आपको उसका समाधान दे सकें। आज वास्तविक धन निवेश करने का सबसे अच्छा समय होगा। दरअसल आपको अपने काम में बड़ी सफलता हासिल होगी। पारिवारिक रिश्ते बनाए रखें। आप अपना नया काम शुरू कर देंगे। विद्यार्थियों को अपनी परीक्षा की तैयारी पर पूरा ध्यान केंद्रित करना चाहिए, लेकिन उनके कुछ दोस्त अन्य गतिविधियों में उनका ध्यान भटका सकते हैं। अगर आप नया घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो आपकी इच्छा भी पूरी होगी। आप किसी काम से अचानक यात्रा कर सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद रहेगी।